Hello friends, welcome to my channel Ratan Baisa ki Rasoi. तो आज हम हमारी रसोई में शानदार चॉकलेट केक की रेसिपी लेके आए हैं, जो बहुत ही सिंपल वे में बनाना बताया है। तो वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे ले लेंगे एक बाउल और बाउल के ऊपर हम रखेंगे छन्नी और हम यहाँ पे मेजरिंग कप्स ले लेंगे। तो एक कप हम यहाँ पे मैदा ले लेंगे। कप पे उंगली घुमा के लेना है आपको। एक चौथाई कप हम यहाँ पे लेंगे coca powder. तो एक चौथाई कप यहाँ coca powder ले लिया है। अब हम यहाँ पे लेंगे एक टीस्पून baking powder और उसका आधा baking soda, यानी कि आधा टीस्पून baking soda, खाने का मीठा सोडा। और इन सारे ingredients को जो है हम अच्छे से छान के ले लेंगे। छानने से जो है आपका केक जो है बहुत ही अच्छा बनेगा और इसमें अगर कोई भी कचरा है तो वो भी छन्नी में आ जाएगा। तो ज़रूर छानिए। तो ये हमने छान के रेडी कर दिया है, तो इसे साइड में रख देते हैं। अब हम लेंगे दूसरा बाउल और दूसरे बाउल में हम डाल देंगे 50 ग्राम butter. मैंने यहाँ पे अमूल butter का इस्तेमाल किया है। अब हम यहाँ पे नॉर्मल पीने का सोडा ले लेंगे। तो मैंने यहाँ पे ड्यूक सोडा लिया है। आधा कप हम यहाँ पे सोडा ले लेंगे। तो इसे भी हम इस butter के अंदर डाल देंगे। butter को आप बाहर निकाल के रूम टेम्परेचर पे ले लीजिए और आधा कप हम यहाँ पे डालेंगे condensed milk. Condensed milk की रेसिपी हमने हमारे चैनल में अपलोड कर रखी है। तीन मिनट में तीन ingredients से बहुत ही जल्दी बन जाता है। तो इसे हमने कर दिया है अच्छे से मिक्स। अब हमने जो मैदा और coca powder छान के रखा था उसे भी हम थोड़ा-थोड़ा ऐड करते जाएंगे और इस हैंड विस्कर से मिक्स करते जाएंगे, जिससे इसमें कोई भी लम्स ना रहे। इस बात का खास करके आपको ध्यान रखना है। तो ये हमारा बैटर जो है हो गया है मिक्स। आप देख पा रहे हैं इसकी कंसिस्टेंसी। तो ये देखिए, अब हम यहाँ पे ले लेंगे एक टिन। तो मैं यहाँ पे हार्ट शेप का बना रही हूँ, तो हार्ट शेप का मैंने यहाँ पे टिन ले लिया है। थोड़ा सा मैंने इसमें घी डाल के इसे ग्रीस कर दिया है। अब हम इसके अंदर डाल देंगे coca powder और इसे हम इस तरह से डस्ट कर देंगे। इसमें मैदा ना डालें क्योंकि चॉकलेट केक बना रहे हैं तो उस पर वाइट वाइट आ जाएगा। तो इसके लिए यहाँ पे coca powder ही डालें। तो इसे मैंने अच्छे से डस्ट कर दिया है। अब हम बैटर को जो है इसके अंदर डाल देंगे और इसे कर देंगे हम टैप, ताकि इसके एयर बबल्स जो हैं सारे निकल जाए। तो अब ये जाएगा बेक होने के लिए। तो बेक होने के लिए आज हम कढ़ाई का इस्तेमाल करेंगे। तो कढ़ाई में मैंने तले नमक डाल दिया है। ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आप चाहे तो डालें, वरना इसे स्किप भी कर सकते हैं। और नमक को आप बार-बार रीयूज़ भी कर सकते हैं। अब हम रखेंगे एक स्टैंड और स्टैंड के ऊपर हम इस टिन को रख देंगे। कढ़ाई को जो है पंद्रह मिनट के लिए लो फ्लेम पे प्री हीट करना ज़रूरी है। तो अच्छी सी हीट आ रही है, हमने टिन को अंदर रख दिया है। इसके ऊपर लगा देंगे ढक्कन और 25 मिनट के बाद में हम चेक ज़रूर करेंगे। गैस की फ्लेम को हम लो रखेंगे, बेकिंग का फिक्स टाइम नहीं रहता है। तो अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, लाल बटन दबाइए, सब्सक्राइब कीजिए, फिर बेल प्रेस कीजिए।
तो मुझे यहाँ पे 30 मिनट हो चुके हैं तो इसे हम एक बार चेक कर लेंगे। केक को देखते ही आपको लग रहा है कि केक जो है परफेक्टली बेक हो चुका है। फिर भी इस तरह से टूथपिक को इंसल्ट करके देख लेंगे कि अगर सूखा आ रहा है तो इसे निकाल देंगे। तो इसे बिल्कुल ठंडा कर देंगे। अब हम बनाएँगे chocolate ganache. तो मैंने यहाँ पे Amul fresh cream और dark compound ले लिया है। तो Amul fresh cream को जो है हम एक बाउल के अंदर ले लेंगे। मैंने वाइट गनाश और chocolate ganache की रेसिपी अपने चैनल में अपलोड कर रखी है, तो आप देख सकते हैं। तो पानी को जो है हम गर्म कर देंगे। यहाँ पे मैंने 250 ml के करीब Amul fresh cream लिया है, तो 250 ग्राम मैंने यहाँ पे dark compound chocolate लिया है। तो चॉकलेट को तोड़ के हमने इस अमूल क्रीम के अंदर मिक्स कर दिया है और इसे हम मेल्ट कर देंगे। अब हम डाल देंगे इसमें butter. Butter डालने से गनाश की शाइन जो है बहुत ही अच्छी आती है। ये देखिए, आप देख पा रहे हैं, ये हमारा chocolate ganache जो है बन के रेडी हो चुका है। तो गैस की फ्लेम को कर देंगे ऑफ और अब हम केक को जो है अनमोल्ड कर देंगे। तो चाकू से हम कॉर्नर्स पे इस तरह से घुमा देंगे। आप देख पा रहे हैं केक अच्छे से बेक हो चुका है, तो आराम से कॉर्नर जो है अलग हो चुके हैं। तो फिर भी हम इस तरह से घुमा देंगे और फिर प्लेट को करेंगे इसके ऊपर इस तरह से उल्टा पलट देंगे और थोड़ा सा हम इसे टैप कर देंगे। ये देखिए, तो ये हमारा soft soft spongy chocolate cake का बेस जो है बनके रेडी हो चुका है। आप देखिए, जूम करके बताते हैं कि इसकी जाली जो है कितनी परफेक्टली है। अब हम इसे पलट देंगे और इसे हम दो लेयर में कट कर देंगे। तो मेरे पास ये केक कटर है, तो मैं इससे कट कर रही हूँ। धागे से केक कैसे कट करते हैं वो भी वीडियो हमने हमारे चैनल में अपलोड कर रखा है। तो इसके नंबर सेट कर लेंगे। आज हम सिर्फ दो ही लेयर करेंगे कट, आप जितने चाहे उतने कट कर सकते हैं। तो इस तरह से उठाना नहीं है, धीरे-धीरे इस तरह से चलाते हुए आपको केक को जो है कट कर देना है। वीडियो अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो ये देखिए, दो लेयर में हमने कट कर दिया है। हम आपको जूम करके बताते हैं कि केक की जाली जो है आप देख पा रहे हैं कि इसका स्पंज देखिए कितना एकदम सॉफ्ट बना है। अब हम ले लेंगे एक केक का बेस और इसके ऊपर हम रख देंगे केक के बेस को। हमने बहुत सारी केक की रेसिपी अपने चैनल में अपलोड कर रखी है, तो आप प्लेलिस्ट में जाके जो है देख सकते हैं। बहुत ही सिंपल वे में बनाना बताया है। अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा सादा नॉर्मल पानी डाल देंगे। ना तो ज़्यादा डालना है ना ही कम डालना है, मीडियम थोड़ा सा इस तरह से छिड़क देंगे। अब हम इसके ऊपर डाल देंगे chocolate ganache और इस पैलेट नाइफ की हेल्प से इस तरह से इवनली फैला लेंगे। पैलेट नाइफ को बिना उठाए इस तरह से घुमाना है। अगर आप chocolate ganache को थिक कंसिस्टेंसी में चाहते हैं तो इसे आधे घंटे के लिए छोड़ दीजिए फ्रिज में, ये थिक हो जाएगा। अब हम यहाँ पे थोड़ा सा इसमें ओरियो बिस्किट डालेंगे। तो ओरियो बिस्किट को जो है मैंने टुकड़ों में तोड़ दिया है और इस तरह से रख देंगे। ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो डालिए, वरना आप इसे स्किप भी कर सकते हैं।
तो ये देखिए रख दिया है। अब हम दूसरा बेस भी इसके ऊपर रख देंगे और इस पर सेम प्रोसीजर से थोड़ा सा पानी छिड़क देंगे और फिर chocolate ganache हम इसके ऊपर इस तरह से पोर कर देंगे। डाउट है तो कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिए और इस टाइप की इजी इजी रेसिपी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो इस तरह से हम पैलेट नाइफ की हेल्प से इसे एकदम इवनली फैला लेंगे और साइड से भी हम इसे अच्छे से कवर कर लेंगे। तो इसे हम आधे घंटे के लिए फ्रिज में छोड़ देंगे। तो इसे मैंने आधे घंटे के लिए फ्रिज में छोड़ दिया था और chocolate ganache को भी जो है मैंने फ्रिज में रख दिया था। एक स्टार नोजल लिया है और पाइपिंग बैग में मैंने chocolate ganache को डाल दिया है। तो ये देख पा रहे हैं कि थिक कंसिस्टेंसी में आ चुका है। तो मैं इस तरह से स्टार्स को जो है लगा दूँगी। केक का डेकोरेशन आप पे डिपेंड करता है, आपको किस टाइप से करना है उस टाइप से आप कर सकते हैं। और मैंने इसके ऊपर एक छोटा सा सर्कल बना के ओरियो बिस्किट को जो है रख दिया है, आप देख पा रहे हैं। तो केक हमारा बनके रेडी हो चुका है। केक बनाते समय आपको ingredients जो हैं मेजरमेंट परफेक्टली लेना है और बेकिंग का फ्रेंड्स फिक्स टाइम नहीं रहता है, क्योंकि बेकिंग अपने अपने गैस पे और अपने गैस पे चढ़ाए हुए बर्तन पे डिपेंड करता है। और कढ़ाई का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसे 15 मिनट के लिए प्री हीट ज़रूर करें। इन्हीं सब टिप्स का फॉलो करते हुए आप अगर केक बनाएं, यकीन मानिए बहुत ही शानदार बनेगा।